आज हम लोग डिस्कस करेंगे Ambilical Harnia Ambilical Harnia क्या है, Symptoms क्या है, काज क्या है, और क्या इसका उपचार है, इन सबों के बारे में बात करेंगे, इसे पले की आगे बढ़ो, आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को दबा लिजिए क्योंकि हेल से रिलेटेड, स्वास से रिलेटेड ऐसे एक कंटेन में लाता रहता है अम्बेलकर हानिया, पेट में एक थैली या उभार जैसा होता है इस परकार का उभार तब होता है, जब हमारे आतों का कोई हिस्सा हमारे मांस पेशियों के कमजोर वाले हिस्सियों में, नाजुक वाले हिस्सों में इस अंदर से प्रेशन मतलब ढखेलता है तोु हुसे उंमेलकल हाणिय करते हैं यह मतलब जो ना भू होता है, उसके आसपास की एरिया में ही ऐसा होता है इसलिए इससे उंमेलकल हाणिय करते हैं कि यह खास तोर से बच्चों में ज्यादा जेखने को मिलता है यह झोटे बच्चों में मिलता है और जैसे चार से पाउक साल के सकते हैं तो फिर धिमेझ हो जाता है अधि यह समस्या बड़े में दिखाए देता है तो एक गंभीर बिमारी हो सकती है और आपको नुक्षान कारण क्या होता है बच्पन में जो अंबिलकर काड होता है उससे ब्लड सप्लाई होती है बच्चों में और कट करने के बाद इंफेक्शन हो गया या वहां की तीशू जो कड़ी नहीं हुई या हील अच्छे से नहीं हुई तो पेट के द्वारा आंतों का बाहर रखिलने के बच्पन में यह प्राप्लम रहती है बड़े होने के बाद ठीक हो जाती है फिर उसके बाद जैसे आदमी का बेली बाहर आने लगता है पैट पैटी होने लगता है तो अंदर से पेट का दबाव बढ़ता है उसके वजह से जी सेरिया में मतलब बजपन का वीक्नेस रहता ह अदर से प्रेशव पढ़ता है तो और वह ऊबर आ जाता है तो उसको हम. अम्बेलकल हाड़िया करते हैं एडर्ट में इससे लच्छन क्या होता है उस एरिया पे थोड़ा सा मस जैसा गोला जैसा बाहर आजाना पेट बाहर आजाना उबरा हुआ दिखना जैसे कि मैं चित्र में लगाया है और दर्द करता है और उस एरिया में जो ब्लड सर्कुलेश प्राइशन होता है आट्यू वेसल्स जो रहती है उनके दवाव के वज़े से पेन बढ़ जाता है तो यह डर्द जादा होता है उस समय आपको ऐसी बार बार प्रॉब्लम आती है तो आपको सर्जरी का सहारा लेना पर सकता है तो आपको बेट का सहारा लेना चाहिए और एकस आपने आप एटोमेटिकली ठीक हो जाएगा अधी ऐसा करने के बाद भी ठीक नहीं हुआ तो आपको सर्जर्ण से कंसल्ट करके उसका ट्रीटमेंट लेना चाहिए यह इसकी सर्जरी दो प्रकार की होती है एक तो ओपेन हर्नियोप्लास्टी होती है यह लेप्रोश्कोपि दोनों से उसको रिपेयर करते हैं तो ऐसे आपका अम्बेलिकल हर्निया ठीक हो सकता है दोस्तों आसा करता हूं कि यह कंटेंट अम्बेलिकल हर्निया वाली टापिक आप लोगों को समझ में आई होगी अच्छी लगी होगी कर लीजिए और हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा शेयर करना ना भूले क्योंकि यह सब के काम की चीज़ है जै हिम जै भारत कुलते हैं किसी और वीडियों पर तब तक के लिए दीजिए इजाज़त